तो मैं कैमरे ये ये, ये गर्मा गर्म कर देगा हम लोग को, बारिश भी हो रहा है अभी, ठीक है।
यहाँ पे हम लोग रेड वाइन पी रहे हैं, ये वाइन है देखिए।
तो मैं अभी कैमरे को आज है तीन सितंबर दो हज़ार सत्रह और जैसा कि मैंने बोला था आपको एक ब्लॉग मिलेगा वीकली बेसिक पे। अगर वीकली बेसिक पे नहीं भी मिलता है तो मैं ट्राई तो ज़रूर करता हूँ देने के लिए। तो आज वैसे हम लोग जाने वाले हैं कहाँ, laitlum, ठीक है। तो प्लान बहुत सारे किए थे, मेरे दोस्त लोग भी जाएंगे, लेकिन मेरे दोस्त में एक दोस्त तो आप जानते ही हैं कितना बड़ा वो है <laughs> हर बार प्लान बनाते हैं और वही हमारे प्लान को फेल करता है। उसका नाम है शुभम साहा, ठीक है। अभी सो रहा था, अब बोल रहा है अब नहीं जाएगा, ठीक है। तो वैसे हम लोग पांच आदमी जाने वाले हैं, आपको रास्ते में उनसे मिलवाऊंगा। तो आज की ब्लॉग की स्टार्टिंग में एक कोट्स के साथ करना चाहता हूँ। मेरे मोबाइल में रोज़ नौ बजे, एग्जैक्टली नौ बजे सुबह में एक कोट आता है, ठीक है, बहुत इंस्पिरेशनल होता है। तो आज का जो कोट आया था मेरे मोबाइल में वो था कि how high you bounce after you hit the bottom, ठीक है। तो यही है कोट, इसको हिंदी में अपने आप एक्सप्लेन कर लेना। ये जो कोट्स होते हैं काफ़ी इंस्पिरेशनल होते हैं, ठीक है। मैं मेरे पास ऑलमोस्ट फाइव थाउजेंड कलेक्शन है ये कोट्स का, समझ गए। तो अभी हम लोग बस का इंतज़ार कर रहे हैं। वैसे आज संडे है, बस मिलता नहीं है, लेकिन ग्यारह बजे यहाँ ये ज्योग्राफी डिपार्टमेंट जो है यहाँ से एक बस है, आप उससे भी जा सकते हैं। तो हम लोग को जहाँ आज जाना है वहाँ डायरेक्ट बस तो नहीं जाता, कोई गाड़ी नहीं जाता है, आपको रिज़र्व करके ही जाना होगा। तो रिज़र्व के कितने पैसे लग रहे हैं, क्या कैसे है, मैं वहाँ जाके आपको बताता हूँ। लेकिन यहाँ से अभी हम लोग पोलो जाएंगे, ठीक है। पोलो से टैक्सी रिज़र्व करेंगे, ठीक है। हम लोग पांच आदमी हैं और देखते हैं फिर कितना लग रहा है। Most probably eight hundred rupees में हो जाएगा। तो आप ट्राई करना, अगर जाना हो तो पांच आदमी के साथ जाओ, ताकि जो फेयर कॉस्ट है वो रिड्यूस हो जाए। अगर आप अकेले जाते हो तो अकेले एट हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करना होगा। ग्रुप के साथ जाओगे तो ऑफकोर्स शेयर हो जाएगा, ठीक है। तो ट्राई करना ग्रुप के साथ जाने के लिए। तो अभी और देरी नहीं करते हैं, अभी बस आएगा, बस में जाऊंगा और वहां से आपको डायरेक्ट लेके चलता हूँ। अभी के लिए बाय। तो हम लोग का बस आ रहा है, आप देख लो वहाँ, आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा शायद, बट बस आ रहा है, ठीक है। टाइम टाइम कितना हो रहा है एग्जैक्टली टाइम? तो एग्जैक्टली टेन फिफ्टी फाइव में आता है ज्योग्राफी डिपार्टमेंट के पास, ठीक है। तो आप याद रखिएगा। तो बस आ गया है, अभी हम लोग इस पे जाएंगे कहाँ, पी बी नहीं, पोलो, पोलो तक जाएंगे यहाँ। तो आ गया बस, तो चलिए चढ़ते हैं इस पर।
तो हम लोग सबसे पीछे जाके बैठेंगे, चलो पीछे, ठीक है। पीछे बैठने में कुछ ज़्यादा ही मज़ा आता है, सबसे पीछे पूरा खाली है, ठीक है। और यहाँ का एक सीट टूट गया है, तो आप पैर पूरा फैला के बैठ सकते हैं। न्यू में काफ़ी बस है, बस टाइमिंग की जानने की ज़रूरत है, ठीक है। टाइम जानते हैं तो आपको कभी पैसा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हम लोग अभी अपने बस से नीचे उतर गए हैं, अभी हम लोग पोलो में हैं, ठीक है। अब बारिश का तो पूछना नहीं है, काफ़ी तेज़ बारिश हो रही है, छाता वगैरह कुछ नहीं है। तो अभी हम लोग क्या करें, कैसे करें, जाएं या ना जाएं, पूरा कंफ्यूज हूँ मैं। तो देखते हैं, वहीं में मिलते हैं आपसे। चल, तो बारिश देख लो आप, काफ़ी तेज़ बारिश हो रहा है, वहीं में मिलते हैं आपसे डायरेक्ट। तो काफ़ी तेज़ बारिश हो रही है, आ, हम लोग जाए या ना जाए पूरे कंफ्यूज हैं, ठीक है।
जाए ना जाए जाए।
ये बारिश में जाके मज़ा तो नहीं आने वाला है, बट स्टिल हर दिन मज़ा नहीं करना है ना कभी।
लेकिन जहाँ जा रहे हैं वहाँ बारिश में ही मजा है,
हाँ, तो देखते हैं, छाता वगैरह तो कुछ है नहीं, ठीक है।
नज़ारा अच्छा
तो हमारे साथ कौन कौन है? शहनवाज, रितेश, उत्तम और एक है हमारे सर बुबू भैया, ठीक है। छाता लेके मालूम नहीं कहाँ घूम रहे हैं। तो हम लोग अपना टैक्सी बुक कर लिए हैं, ठीक है।
संडे का दिन ना ब्लॉक नहीं होता।
तो टैक्सी का लगा आठ सौ रुपया, ठीक है। तो आठ सौ रुपया अच्छा है, ठीक है।
वो कितना मांगा?
बारह सौ मांग रहा था।
तो कोई कोई टैक्सी बारह सौ मांग रहे थे, कोई हज़ार रुपया मांग रहे थे।
नहीं
अभी हम लोग जिस टैक्सी से जा रहे हैं वो आठ सौ ले रहे हैं। टैक्सी के ड्राइवर को देख लीजिए, इनका नंबर मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको कभी जाना होगा तो आप इनको कॉल करके बुला लीजिएगा, आठ सौ रुपये में आपको लेके चले जाएंगे, ठीक है। ठीक है ना, आठ सौ में चले जाएंगे ना।
हाँ हाँ भैया।
तो आप सिर्फ कॉल कर दीजिएगा इनको, मैं नंबर दे दूंगा, ये आपको वहाँ से एट हंड्रेड रुपीज़ में ले ले, ले जाएंगे। और कहीं भी जाना हो, सिर्फ laitlum नहीं, कहीं भी जाना हो आप इनको कांटेक्ट करिएगा, अच्छे दाम में आपको कहीं लेके जाएंगे, आपसे एक रुपया भी ठगा ठगी नहीं होगा, बस इतना जान लीजिए, ठीक है। तो हमारे साथ है रत्नेश्वर, रितेश, उत्तम और ये है मिस्टर शहनवाज, ठीक है।
हाय, शक्ल दिखाओ भाई, शक्ल दिखाओ भाई।
आ, देखो, हाँ यही है शहनवाज।
Mister India, Mister India, Mister Green.
तो हमें टैक्सी मिल गया, हम वहाँ जाएंगे, एक घंटा रहेंगे और आपको जो जो बताना है मैं वहीं बता दूंगा, वहाँ रहने का क्या है सब मैं अभी बताने वाला हूँ। तो देखिए अभी आप रास्ता यहाँ का, ठीक है, डेंजर वाला रास्ता।
जाता है ना।
ये जो शिलोंग का मौसम है, ठीक है, आप इसको कभी प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अभी आप देखिए वहाँ वहाँ धूप है और इधर बारिश गिर रहा है, थोड़ा ही मौसम है, ठीक है। अगर उधर धूप इधर बारिश, ठीक है। अभी उधर हम लोग शिलोंग में थे, पूरा दम दबा के बारिश हो रहा था। यहाँ पे देखिए पूरा मस्त है।
ज्यादा ठिकाना नहीं हो। ये पोलो में बारिश होगा तो पीडी में बारिश नहीं होगा।
हंड्रेड मीटर का डिस्टेंस है, सिर्फ हंड्रेड मीटर का डिस्टेंस में ये हो रहा है।
ये यही है शिलोंग। हाँ मतलब हंड्रेड भी नहीं यार, पचास मीटर पे मतलब <laughs> मौसम चेंज हो जाता है।
अभी यहाँ पे धूप आ रहा है धीरे धीरे।
देखिए इधर भी धूप आ रहा है, वो धूप इधर आ रहा है आस्ते आस्ते, ठीक है। तो हम रहेंगे। और कुछ फैक्ट्स बता दूं आपको, ठीक है। वो जो फैक्ट्स है मैं अपने हाथ से लिख के लाया है, आप देख लीजिए, ठीक है। तो पहला फैक्ट, जो laitlum है उसे लोकल में सिट वैली बोलते हैं, S I T, sit valley. जो दूसरा फैक्ट है, पाँच बजे से पहले जाइए वहाँ तो अच्छा रहेगा, पाँच बजे के बाद जाके कोई फ़ायदा नहीं वहाँ में। जो तीसरा फैक्ट है, ये शिलोंग के ईस्टर्न साइड में पड़ता है। और जो चौथा फैक्ट है, ये तेईस किलोमीटर है शिलोंग से, और आप देख लो कहाँ से जा रहे हो। और चौथा जो फैक्ट है, एक वन थाउजेंड मैंने लिखा था, वन थाउजेंड कि जाने में वन थाउजेंड लगेगा, लेकिन ये फैक्ट गलत निकल गया मेरा, ठीक है। आठ सौ रुपये में ही हो गया। ऑलमोस्ट हम लोग पहुँचने वाले हैं laitlum, और सच बोलूँ तो आपको मैं कुछ दिखा नहीं पाऊंगा, दिखा कुछ नहीं दिखा पाऊंगा, क्योंकि आपको मैं अब दिखा रहा हूँ। यहाँ यहाँ पे पूरा फॉग ही फॉग आ चुका है, ठीक है। तो ठीक है, तो आपको कुछ नहीं दिखाई देगा। तो फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं, ठीक है। यहाँ आफ्टर कितना, एक घंटा लगा ना, एक एक घंटा में, हाँ एक घंटा से ज़्यादा लगा, क्योंकि रास्ते हम लोग भूल गए थे, ठीक है।
एक घंटा से ज्यादा लगा।
कोई नहीं, तो अभी भी बारिश हो रहा है, मैं सोच रहा हूँ वीडियो करूँ कि नहीं करूँ, ठीक है। तो देखता हूँ कंडीशन के हिसाब से मैं वीडियो करूँगा या फिर छोड़ना पड़ेगा, वरना मैं अपना कैमरा तो भिगा नहीं सकता हूँ, ठीक है। तो हमारा टैक्सी वो है और हमारे साथ ये बंदे लोग हैं। तो फाइनली हम लोग laitlum पहुंच चुके हैं, ठीक है। हमें आने में वन एंड हाफ आवर लगा पोलो से टैक्सी में। वन एंड हाफ आवर इसलिए लगा क्योंकि हम लोग अपना रास्ता गुम हो गए थे। और आप यहाँ देख लो यहाँ का एनवायरनमेंट कैसा है, ठीक है। फाइनली मैं बोल सकता हूँ आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा होगा, क्योंकि यहाँ में बहुत सारा फॉग है, हम लोग गलत टाइम पे आए हैं, कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। ये पिकनिक स्पॉट है या फिर टूरिस्ट स्पॉट है, <laughs> कुछ नहीं है, ठीक है। यहाँ आए, पैसा लॉस हुआ और अभी हम लोग जाएंगे। और दूसरा सजेशन मैं ये देना चाहूँगा, अगर आप यहाँ आते हो तो कुछ खाने के लिए लेके आना, क्योंकि यहाँ कुछ नहीं मिलेगा आपको। मोमो मिलेगा और कुछ भुट्टे मिलेंगे, ठीक है। और क्या है, और कुछ नहीं है। तो देखते हैं यहाँ में क्या क्या है, और आपको फिर से एक बार दिखा देता हूँ पूरा यहाँ का क्या क्या कैसे है।
छाता निकाल।
तो यहाँ में ये है, भुट्टे हैं, मेज और मोमो भी मिलता है, अंडा है, ठीक है।
House te wan sendur ban klem khau.
कौन मोमो है ना, गरम गरम, ठीक है।
Ah. Ah.
और खाएगा खाएगा।
House te.
और यहाँ में आपको देख लीजिए मैगी भी है, और इसको क्या बोलते हैं मुझे नहीं मालूम है। तो यही सब है खाने के लिए, चाय भी मिल जाएगा। तो तो हम लोग अभी यहाँ पे खाएंगे मोमो, मैगी, भुट्टे, यही सब है।
में गया।
घर से तो कुछ लाए नहीं है खाने के लिए। ओए देख तो आ रहे हैं।
अरे शाहनवाज गिर गया रे।
आप पीछे को दिखाना चाहता हूँ लेकिन आप कुछ देख नहीं पाओगे, ठीक है। ये है बादल, ठीक है, ये आपको कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। तो मेरे दोस्त लोग यहाँ में फोटो वगैरह ले रहे हैं, जो भी है जैसा भी है। आ, यहाँ में कौन चाय दो, चाय, हाँ चाय। तो हम लोग, मैं अभी चाय पीने वाला हूँ, तुम लोग को पीना है चाय? कौन यहाँ में तो क्या क्या है घूमने के लिए, कुछ भी तो नहीं है यहाँ में घूमने घूमने के लिए। तो I think ये लोग को लैंग्वेज प्रॉब्लम है, हिंदी समझ नहीं आ रहा है।
नहीं नहीं, कैमरा कैमरा पसंद नहीं है।
हाँ ठीक है, तो ये है रेड टी, ठीक है। तुम लोग को पीना है? तो किसी को नहीं पीना है?
एक दो लेता हो गया।
जाएगा ऊपर
एक और
एक और दे दो कौन। तो ये है, तो तो एक कप चाय का दाम है दस रुपया, तो तीन कप का लगा थर्टी।
उधर ही रुकेगा क्या? चलो अरे उधर चल,
कोई बात नहीं, चाय टेस्टी है, पर आप पीना मत, नेक्स्ट टाइम आना तो।
चल उधर चल।
<laughs> मैं क्या बोलूँ, यही तो बोल सकता हूँ, चाय टेस्टी है लेकिन आप मत पीना प्लीज।
पीना छतरी देता।
मेरा कल आया है ना,
तो मैं कैमरे ये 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 गर्मा गर्म कर देगा हम लोग को, बारिश भी हो रहा है अभी, ठीक है।
यहाँ पे हम लोग रेड वाइन पी रहे हैं, ये वाइन है देखिए।
तो मैं अभी कैमरे को करता हूँ स्विच आगे कैमरा पे और दिखाता हूँ आपको नज़ारे
इसलिए हम लोग नहीं गया।
कैसा है।
बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन बुरा तो नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन इसमें बहुत चीनी कम है और पानी पानी तो पानी ही है।
हाँ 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 यार, पर मैं बोलूँगा इतना दूर आके अगर ये भी आपको मिलता है तो this is good यार।
मेरे को नहीं लगता है। हमने तेईस किलोमीटर सफ़र किया इसके लिए।
ये आज तक का सबसे खराब चाय मैंने पिया है।
<laughs> हाँ, रुको आ रहे हैं। तो आप यहाँ का नज़ारा देख लो, वैसे कैमरे में तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा होगा, ठीक है, आपको रियल आंखों से ही देखना पड़ेगा। यही है इसका नज़ारा, देख लो, ठीक है। ये देखो, ये देखो, आपको कैमरा में कुछ नहीं दिखाई दे रहा होगा, पर जो है जैसा है यही है, यही है,
और यहाँ बहुत अच्छा नज़ारा दिखाई दे रहा है ना, बहुत अच्छा नज़ारा दिख रहा है।
कुछ दिख ही नहीं रहा।
यही है laitlum, ठीक है। तो आपको एक सजेशन देना चाहूँगा, अगर आप शिलोंग आते हो
चला ये उत्तम की चाय खाएगा, उत्तम कहाँ से हुआ ये?
चल तुम लोग अभी नीचे चलो।
घूमने के लिए तो laitlum को अपने प्रायोरिटी लिस्ट के लास्ट में रखना, ठीक है, सबसे लास्ट में आना इसको घूमने के लिए, अगर टाइम मिलता है तो, वरना मत आना प्लीज।
और ऐसे मौसम में तो बिल्कुल ना आना।
तो, तो मैं जो रत्नेश्वर ने जो किया इस चाय का, ठीक है ठीक है, मैं वैसा नहीं करने वाला हूँ बिल्कुल, क्योंकि मुझे बहुत भूख लगा है और भूख में तो सब चीज़ अच्छा लगता है। सो चलते हैं। तो
फाइनली हम लोग कोई ऊंचाई पे जा रहे हैं और आप ritwik का बैग देख सकते हैं, काफ़ी एक्साइटमेंट में था वो बंदा आने से पहले, पर नज़ारा देख के सबका मूड आप देख ही सकते हैं क्या होगा।
नहीं, मूड खराब मूड खराब नहीं हुआ है। मैं क्या बोलता हूँ, हर दिन अगर अच्छे जगह गए अच्छे समय पे, ये नहीं होता है ना, आपको अगर हैप्पीनेस चाहिए तो सैडनेस का भी मजा लेना पड़ेगा ना, तभी तो हैडनेस को मेजर कर पाओगे।
हाँ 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 हाँ।
हैप्पीनेस, सॉरी not sadness, ठीक है। तो, पीछे जाएगा उधर। अरे भाई मरना नहीं है हमको।
हाँ चल नीचे चल।
ये तो साफ लगता है सुसाइड करने जा रहा है। देखिए खाई।
मेरा खींचो फोटो खींच। तो मैं अभी अंडा ले रहा हूँ, आप देख सकते हो एक अंडा का दाम दस रुपया है और जो है यही है, यही खाने को मिलेगा यहाँ में आपको। रुको कौन इसको, ओए ये लोग एकदम लफंगागिरी कर रहे हैं।
स्वच्छ भारत का एग्जाम्पल। <laughs>
तो देख लो यहाँ में डस्टबिन है, डस्टबिन का यूज करना, ओए उसे मत करना, डस्टबिन का यूज करना।
तुम लोग जाना अकेला लेने दो बाप, तुम लोग जाना अकेला लेने दो।
अबे उधर मत करना ऐसा।
और आज करने वाला हूँ एक स्टंट, स्टंट का नाम मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है। तो देखो मैं यहाँ से वहाँ कूदने वाला हूँ, ठीक है
हो गया।
जा।
ठीक है, रुको,
ए ऐसे कूदेगा क्या?
हाँ, ये ये साला मजाक।
ऐसे कूदेगा क्या तू? उधर से सब मार।
और मेरा मेरा स्टैंड है, मेरा स्टैंड देखो, सेफ स्टैंड।
ये है स्टंट, ठीक है ठीक है, स्टंट दिखा।
इधर आराम से ऐसे उतरना है और वहां पे पहुंच जाना है।
या
साला मरोगे तुम लोग।
अब दूसरा स्टंट दिखा रहा हूँ, ठीक है, दूसरा स्टंट अब ऊपर कैसे आता है, ठीक है।
ए चल चल उधर से घूमता उधर उधर उधर।
ना ना सुन, मैं मैं करता हूँ, मैं खुद डूब जाऊंगा।
ले पकड़।
और ये है रत्नेश्वर, जा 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 सब इसको पकड़ पकड़। तो यहाँ के रास्ते जो है बहुत डेंजर हैं, तो अपना कदम संभाल संभाल के चलिएगा, वरना फिर ऊपर जाने में टाइम नहीं लगेगा।
फिलहाल नीचे जा रहे हैं हम लोग।
तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ये इसको क्या बोलते हैं मेरे को नाम नहीं मालूम है, हाँ ट्रॉली या क्या बोलते हैं I don't know exactly, but जो भी है इसका काम हमें मालूम है कि ये जो है यहाँ से एक छोर से दूसरे छोर पे जाने के लिए है।
ट्रॉली।
मतलब ये तो पहाड़ है, आप देख सकते हो, ठीक है।
हमको लगता है
अभी गला।
तो अगर एक्चुअली ये रास्ता ऐसा है, ठीक है, आप ये रास्ते को देख लो, काफ़ी स्लिपरी है। स्लिपरी मतलब आज बारिश हुआ है ना, तो मेरा मैंने दो बार फिसला, दो बार, होपफुली मैं दो बार भी बच गया, वरना मेरा डेड बॉडी मेरे घर जाता, ठीक है। इसीलिए मेरे दोस्त लोग नीचे गए हैं, मैं यहीं वेट कर रहा हूँ। वैसे एक घंटा का ही सिर्फ टाइम था टैक्सी का, ये लोग मालूम नहीं क्या कर रहे हैं, नीचे जाके क्या फ़ायदा है, ठीक है। तो मैं यहीं में चुपचाप बैठा हूँ पिछले आधे घंटे से, ठीक है। वो लोग आएंगे तो मैं जाऊँगा, मरना नहीं चाहता हूँ, ठीक है, मरना क्या, और इतना ये, ये फालतू या में रिस्की है ना। अभी जूता भी वो ट्रैकिंग वाला जूता नहीं है ना ये। तो फाइनली हम लोग laitlum घूम लिए। अभी हम लोग नीचे गए थे ट्रैकिंग पे, ठीक है, वहाँ में मेरा मोबाइल ख़राब हो गया। अभी मैं रितेश के मोबाइल से ही वीडियो कर रहा हूँ। और यहाँ में मैंने मोमो खाया और ये भुट्टे खा रहा हूँ। तो ओवरऑल प्राइस का थोड़ा ज़्यादा है, पर होगा ना कि उतना दूर से लाते हैं वो लोग। तो ओवरऑल एक्सपीरियंस बताऊँ तो डाउन, ठीक है, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा ये जगह। अगर आपको आना है तो आइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन प्रायोरिटी लिस्ट के एकदम डाउन पे रखिएगा। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। अभी हम लोग जा रहे हैं डोमिनोज, और वहाँ कुछ खाएंगे, उसका भी एक मैं ब्लॉग बनाऊंगा, लेकिन उसका नेक्स्ट वीडियो में आपको दूंगा। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।